Hello everyone, this is Prateek Jain, welcome to physicsaholics. और आज हम बात करने वाले हैं टाइम टेबल खुद से कैसे बनाना, what is the right way to make your own time table. क्योंकि ये बात सभी को पता है कि भाई जो दूसरों के बने बनाए टाइम टेबल होते हैं वो मतलब अच्छे तो लगते हैं कि सामने वाले ने हमको बना के दे दिया, हमने यूट्यूब पे जाके देख लिया है ना, या फिर हमें दे दिया किसी ने टाइम टेबल कि भाई ये टाइम टेबल फॉलो करो। वो एक दो दिन तक ठीक रहते हैं, उसके बाद फिर वो फॉलो नहीं होते, और जब वो फॉलो नहीं होते तो फिर हमारा कॉन्फिडेंस डाउन हो जाता है ना। क्योंकि भाई देखो हर एक की जिंदगी अलग अलग है, है ना, हर एक का पढ़ने का तरीका अलग अलग है, हर एक की स्पीड अलग अलग है ना। तो हमको वो सीखना है कि हम खुद से अपना टाइम टेबल बना सके, है ना, और अपने स्टडी आवर्स को इंक्रीज कर सके ना, 14 आवर्स पर डे तक ले जा सके। तो उसके लिए रियलिस्टिक मेथड क्या है, मतलब है ना, क्योंकि ऐसे बोलने से नहीं होता कि आज बैठ गए आज सोच लिया भाई आज हम पाँच घंटे छह घंटे भी पढ़ाई नहीं कर रहे, कल से हम 14 आवर्स करेंगे, ऐसा नहीं होता। हो सकता है एक दो दिन कर लो, पर ज्यादा दिन वो फॉलो नहीं होता। तो हमको एक ऐसा तरीका चाहिए कि हम उसको कंसिस्टेंटली लॉन्ग टर्म तक फॉलो कर सकें। तो उन सारी चीजों के बारे में आज हम आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो चलो भाई स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक physicsaholics यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है, कर लो भाई सब्सक्राइब, है ना, फटाक से कर लो, है ना। और, और स्पेशली अगर अभी तक तुमने physicsaholics की वेबसाइट चेक नहीं करी है तो उसको जरूर जाके चेक करना, क्योंकि you will find lots of quality content completely free on the on this website, है ना। And best, this is the best content जो अभी तक अवेलेबल है JEE and NEET दोनों के लिए, है ना। तो जो कोटा के मटेरियल्स थे उनको हमने नए पैटर्न के हिसाब से प्रॉपर रिफाइन कर दिया है, है ना। और यहाँ तक कि जो डीपीपीज हैं <coughs> तुम्हें जेई की अलग मिलेंगी, नीट की अलग अलग मिलेंगी, हर एक क्वेश्चन का तुम्हें डिटेल्ड वीडियो सॉल्यूशन मिलेगा, एंड वो वीडियो सॉल्यूशन भी कोटा के टॉप फैकल्टीज द्वारा बनाए गए हैं। तो तुम्हें पूरा का पूरा material this is completely free and it is accessible for everyone, है ना। बहुत ज्यादा सॉर्टेड मटेरियल है, है ना। तो जाके चेक करो और and you will find lots of my classroom video lecture recordings, जिसमें मैंने कई टॉपिक्स कंप्लीटली पढ़ाए हुए हैं ना। तो जाके चेक करो, बहुत कुछ मिलेगा तुमको इसमें ना। इन सारी चीजों की लिंक्स ना डिस्क्रिप्शन में तुमको मिल जाएगी, है ना। तो डिस्क्रिप्शन पे क्लिक कर लेना वीडियो पे जाके, वीडियो के बाद, है ना। और Instagram पे जो लोग हैं वो Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, है ना। बाकी <coughs> telegram पे जरूर कनेक्ट कर जाना। नीट वाले बच्चे ये वाला telegram चैनल ज्वाइन करना, नीट अंडरस्कोर फिजिक्स, और I I T JEE वाले ये वाला, मतलब ऑब्वियस है, इसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। क्योंकि आ, कुछ लोग इस वीडियो को रिकॉर्डिंग देख रहे होंगे, हो सकता है एक साल बाद, दो साल बाद, जब भी देख रहे हो, I don't know, है ना। तो जो भी लेटेस्ट अपडेट्स हैं, अभी कौन से करंटली, अभी करंट कौन से नए बैचेस आ रहे हैं, कौन सी क्लासेस होनी है, मतलब जो भी रिसेंट हो रहा है ना, वो सारे अपडेट्स तुमको यहाँ पे मिलेंगे ना। मतलब तो अगर तुम telegram पे हो तो मतलब यू आर कनेक्टेड, तुम्हें सारी चीजें पता है भी क्या चल रही है ना, ठीक है। उसके अलावा मैं unacademy पे बहुत सारी फ्री लाइव क्लासेस लेता हूँ, मतलब हर मंथ में अराउंड 20 फ्री लाइव क्लासेस लेता हूँ। उनमें से कई क्लासेस में मैं तुमसे डायरेक्टली इंटरेक्ट करता हूँ, तुमसे बात करता हूँ, तुम्हारी जो भी क्वेरी है ना, डजंट मैटर तुम मेरे स्टूडेंट हो नहीं हो, मुझसे पढ़ रहे हो नहीं पढ़ रहे, इट डजंट मैटर, है ना। I and we even talk on, there is a feature on unacademy called raise a hand, है ना, जहां पे हम वॉइस चैट कर सकते हैं स्टूडेंट्स के साथ, तो हम वो भी करते हैं। तो unacademy पे मुझे जरूर फॉलो कर लेना। When you when you will go to unacademy you will find me on the top.
इसके अलावा जो बच्चे सोच चुके हैं, है ना, चाहे वो जेई या नीट की तैयारी कर रहे हो, चाहे 2023 के लिए, चाहे 2024 के लिए, या 2022 के लिए, जो भी है, है ना, 2025 वाले भी हो सकते हैं, जिन्होंने डिसीजन ले लिया है कि भाई उनको मुझसे ही आके पढ़ना है और मेरे साथ उन टीचर से पढ़ना है सारे सब्जेक्ट में जो कोटा के बेस्ट टीचर्स हैं, unacademy के बेस्ट टीचर्स हैं, जिन्होंने मल्टीपल टाइम्स इंडिया के टॉप रैंक्स प्रोड्यूस करी और कंसिस्टेंटली प्रोड्यूस करते हैं ना, तो वो लोग unacademy Plus का सब्सक्रिप्शन ले ले सकते हैं जिन्होंने ऑलरेडी डिसीजन ले लिया है। unacademy पे मेरा रेफरल कोड है फिजिक्स लाइव, है ना। अगर तुम्हें मुझसे पढ़ना अच्छा लगता है तो मेरा कोड यूज करके unacademy Plus का सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। इससे तुम्हें तीनों सब्जेक्ट का हंड्रेड परसेंट एक्सेस मिलेगा। जेई का लोगे तो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स का मिलेगा, और नीट का लोगे तो फिजिक्स केमिस्ट्री बायो का मिलेगा ना। इसमें तुम्हारा कंप्लीट सिलेबस होगा, है ना। और जो भी बच्चे फिजिक्स लाइव कोड यूज करके unacademy Plus का सब्सक्रिप्शन लेंगे, आ, मुझे telegram पे जरूर मैसेज कर देना। This is my Telegram ID, है ना, this is PJ sir Unacademy, ना, सिंपल है, पीजे सर unacademy. इसमें मुझे मैसेज कर देना कि प्रतीक सर हमने आपका कोड यूज करके सब्सक्रिप्शन लिया, please take me under your guidance. मैं तुम्हें physicsaholics डाउट ग्रुप वगैरह में भी ऐड कर दूंगा। आई थिंक सबको पता होगा physicsaholics में राइट नाउ बहुत सारे फिजिक्स फैकल्टीज हैं और वो सारे फैकल्टीज हमारे डाउट लेते हैं सुबह से शाम तक, मतलब इवन ऑन संडेज, मतलब हर रोज डाउट्स होते हैं सुबह से लेकर रात तक चलते हैं, फोर्टीन आवर्स एवरी डे फिजिक्स के डाउट्स, है ना। जेई वालों का अलग ग्रुप है, नीट का अलग ग्रुप है ना, so you will directly get access to that group. और उसके अलावा देखो unacademy में बहुत सारे ऑफर वगैरह चलते रहते हैं। नॉर्मली टेन परसेंट ऑफ होता है, है ना, पर कई बार thirty three percent forty percent off भी होता है, जैसे अभी ट्वेंटी एट फेब तक है, और ऐसे ऑफर आते जाते रहते हैं ना। तो जब भी तुम्हें सब्सक्रिप्शन लेना हो बेटर है एक बार मुझे पहले मैसेज कर लेना, तो जो भी बेस्ट ऑफर होगा मैं उस वक्त तुम्हें बता दूंगा, जो भी चल रहे होंगे, है ना। बाकी तुम्हें कोई भी क्वेरी है, नए बैचेस कौन से आ रहे हैं सर, क्या नहीं आ रहा है, कब क्या आएगा, ट्वेंटी ट्वेंटी वालों का कब आएगा, ट्वेंटी ट्वेंटी टू वालों का कब आएगा, ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का कब आएगा, या फिर ट्वेंटी ट्वेंटी फोर का कब आएगा, तो वो सारे अपडेट्स भी मैं तुमको दे दूंगा ना। और बाकी telegram पे भी अपडेट्स मिल जाते हैं telegram चैनल पे ना, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है। चलो भाई स्टार्ट करते हैं ना। तो यहाँ पे मैंने सारे हमेशा की तरह मतलब की पॉइंट्स लिख दिए, तो इस वीडियो को देखने के बाद ये सारी चीजें तुम्हें समझ में आ जाएंगी। इसका स्क्रीनशॉट ले लो अभी, है ना, ताकि ये तुम्हारे चेकलिस्ट की तरह रहेगा। जब तुम खुद का टाइम टेबल बनाओगे तुम ध्यान रखोगे कि कहीं तुमने कुछ मिस तो नहीं करा है ना, ठीक है। तो भाई खुद का टाइम टेबल कैसे बनाए, जीवन में <laughs> discipline और कंसिस्टेंसी को किस तरीके से क्रिएट करें। तो देखो सबसे पहले तो इन दो शब्द को समझना बहुत जरूरी है, है ना, क्योंकि आजकल मुझे ज्यादा बच्चे ये ढूंढते हुए मतलब पूछते हुए मिलते नहीं है कि सर discipline कैसे क्रिएट करें। बच्चों का क्वेश्चन होता है सर मोटिवेट कर दो, सर मोटिवेट कर दो, सर मोटिवेशन चाहिए सर, और ढूंढते भी रहते हैं मोटिवेशनल वीडियो, दिन में दो दो मोटिवेशनल वीडियो देखते हैं पर उसका जाके पढ़ाई नहीं करते ना, तो ये मतलब प्रोक्रास्टिनेट करते जा रहे हैं। तो इन दो चीजों में फर्क समझना बहुत जरूरी है। देखो यार दोनों चीजों को अपना इंपॉर्टेंट है, पर discipline is like ninety five percent अल्टे, तुम्हारी एक अच्छी रैंक लाने में discipline का नाइंटी फाइव परसेंट रोल है, मोटिवेशन का सिर्फ पांच परसेंट रोल है। तो मैं ये चीज बहुत अच्छे से समझनी है ना, दोनों चीज इंपॉर्टेंट है पर discipline के आगे मोटिवेशन कुछ भी नहीं है, मतलब ये समझो ना। देखो क्या होता है, जो रैंक होती है ना वो हाई मोटिवेटेड रहने से नहीं आती है, वो कंसिस्टेंटली पढ़ाई करने से आती है। मतलब देखो क्या होता है, जब भी कोई बच्चा अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करता है ना जेई या नीट की, जैसे इलेवेंथ क्लास में नया नया आया या फिर ड्रॉप ईयर में नया नया आया, तो वो स्टार्टिंग में बहुत एक्साइटेड होता है, मैं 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 दुनिया जीत लूंगा, मैं मैं तो ए I R one हूं, मैं खतरनाक पढ़ाई करूंगा, ये करूंगा, वो करूंगा, और सभी मतलब हर एक बच्चा बिल्कुल सोच के आता है कि भाई हम करने वाले हैं। पर जैसे जैसे पढ़ाई चालू होती है फिर डिफिकल्टीज भी आती है, थोड़ा बैकलॉग भी होने लगता है, पेंडिंग भी चलने लगता है, एक महीने दो महीने में भाई कॉन्फिडेंस डाउन होने लगता है। कई लोगों का भाई कॉन्फिडेंस डाउन हो जाता है, कुछ लोगों का तीन महीने बाद, चार महीने बाद, पांच महीने बाद, तो फिर वो मोटिवेशन जाने लगता है। देखो मोटिवेशन की एक चीज है यार कि तुम हमेशा twenty four by seven highly motivated feel नहीं कर सकते ना। मतलब जो हमारा दिमाग है ना, तुम समझ रहे हो ना, मतलब अप्स एंड डाउन्स आते रहते हैं, और ये दिमाग में भी अजीब अजीब से केमिकल्स होते हैं जो ऊपर नीचे होते रहते हैं। So there will be certain time जब तुम्हें लगेगा तुम दुनिया जीत लोगे भाई, ए I R one तुम्हारी, and there will be certain time जब तुम्हें बहुत लो फील होगा, तुम्हें लगेगा यार मेरा तो सिलेक्शन भी नहीं होने वाला, मतलब क्या मतलब है, क्यों कर रहा हूँ यार, मेरे से नहीं होगा, इतना सारा सिलेबस है यार, कैसे निकालूंगा, इतना कॉम्पिटिशन है, पंद्रह पंद्रह लाख बच्चे दे रहे हैं। तो तुम्हें समझना है तुम्हारी जो पढ़ाई होती है ना वो इमोशनल नहीं होती है, वो इमोशन के बेसिस में नहीं होनी चाहिए कि तुम्हें कैसा फील हो रहा है, कि आज तुम्हें बहुत हाईली मोटिवेटेड फील हो रहा है तो तुम भाई दिन में पढ़ रहे हो सोलह घंटे, आज तुम्हें बिल्कुल डाउन फील हो रहा है तो तुमने दो घंटे भी पढ़ाई नहीं करी। भाई ऐसे लोगों के सिलेक्शन नहीं होते, समझो, है ना। तो तुम्हारी जो पढ़ाई होनी चाहिए it should not be the function of your emotions और how motivated you are feeling. फर्क नहीं पड़ता तुम बहुत ज्यादा हाई मोटिवेटेड फील कर रहे हो तब भी तुम अपने टाइम टेबल के हिसाब से पढ़ोगे। लेट से तुम्हारा टारगेट है बारह घंटे पढ़ाई करना तो उतना ही करोगे, ज्यादा नहीं करोगे, क्योंकि अभी ज्यादा कर लोगे तो फिर अगले दिन नहीं करने वाले, जब जब मोटिवेशन चला जाएगा ना। तो इमोशन का फंक्शन नहीं होना है, मोटिवेशन का फंक्शन नहीं होना चाहिए तुम्हारी पढ़ाई। इट शुड बी कंसिस्टेंट कि आज भाई डीमोटिवेटेड फील हो रहा है, कोई बात नहीं, डीमोटिवेटेड फील हो रहा है ना, मोटिवेशनल वीडियो देखने की जरूरत नहीं, यूट्यूब पे जाके समय बर्बाद करने की जरूरत नहीं है, पढ़ाई कर अपनी। डिमोटिवेटेड फील हो रहा है ना, टाइम टेबल बोल रहा है बारह घंटे पढ़ाई करनी है तो करनी है, खत्म बात। अगर तुम ऐसे करते रहोगे ना तो फर्क नहीं पड़ता तुम्हें फील क्या हो रहा है, तुम्हारा सिलेक्शन हो जाएगा, तुम्हें अच्छी एक रैंक आ जाएगी, तुम्हें एक अच्छी सीट मिल जाएगी, है ना। तो कंसिस्टेंसी और डिसिप्लिन ही सब कुछ है, ये ध्यान रखना। मोटिवेशन का बस एक बहुत छोटा सा रोल होता है, वो इतना सा होता है कि स्टार्टिंग में डिसिप्लिन, क्योंकि एक क्वेश्चन आएगा ना सर हम डिसिप्लिन कैसे क्रिएट करें, हम डिसिप्लिन कैसे क्रिएट करें, तो स्टार्टिंग में डिसिप्लिन क्रिएट करने में मोटिवेशन का रोल होता है। तो स्टार्टिंग में हमको थोड़ा सा मोटिवेशन चाहिए होता है ताकि हम अपना एक रूटीन स्टार्ट करें और उस रूटीन पे स्टिक करें। जब हम, जैसे सुना होगा ना कोटा फैक्ट्री में भी कहा था, है ना, कि इक्कीस दिन के लिए स्टिक कर लो कोई, है ना, स्टिक टू योर रूटीन, और फिर वो रूटीन बन जाता है। सही बात है भाई, तुम अगर कुछ भी चीज पे दो तीन चार हफ्ते तक कर लेते हो ना, फिर उस चीज को करने के लिए तुम्हें विल पावर नहीं चाहिए होती है, वो तुम्हारा रूटीन बन जाता है, तुम अपने आप वो करते हो, है ना। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल भाई जो मैं रिलेट कर पाता हूँ वो जिम से है। जैसे अगर तुम नया नया जिम जाना चालू करोगे ना, तो स्टार्टिंग के दो तीन दिन तो तुम चले जाओगे जोश जोश में, पर उसके बाद फिर तुम मतलब एक दिन मिस करोगे, दो दिन मिस करोगे, फिर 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 तुम्हारा छूट जाता है। मतलब फिर वो अंदर, क्योंकि स्टार्टिंग में हर रोज जाने के लिए तुम्हें विल पावर लानी होती है ना। तुम सुबह से शाम तक पढ़ाई कर रहे होते हो या फिर जॉब करते हो, तुम थक जाते हो, फिर तुम्हें शाम को जाके मोटिवेशन डाउन हो जाता है, फिर तुम नहीं जाते।
तो तुम्हें ये समझना है, अगर तुमने किसी तरह से एक महीने के लिए कंटिन्यू कर लिया ना, अपने आप को पुश करके किसी भी तरह से एक महीने के लिए चले गए, तो उसके बाद फिर वो तुम्हारा रूटीन बन जाता है, फिर तुम्हारा दिमाग सोचता नहीं है। तुम आओगे शाम को, आओगे ऑफिस से आए, जो भी आए, तुम काम करके आए, शाम को अपने आप तुम चले जाओगे जिम, तुम सोचोगे नहीं थका हूं क्या हुआ, वो रूटीन बन जाता है। तो पढ़ाई से रिलेटेड भी हमको यही करना है, हमको रूटीन डेवलप कर लेना है। तो रूटीन डेवलप करने के लिए वो स्टार्टिंग के दो तीन चार हफ्ते बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। एक बार वो रूटीन डेवलप हो गया ना तो फिर काम हो गया। एक बार तुमने रूटीन डेवलप कर लिया तो तुम्हारा काम हो गया, फिर वो अपने आप होता रहेगा, फिर वो ऑटो पायलट मोड पे होगा, तुम अपने आप पढ़ाई करोगे बैठ के। तुम्हारा टारगेट है अगर बारह घंटे वाला है तो अपने आप बारह घंटे पढ़ाई करा करोगे, उसके लिए तुम्हें विल पावर नहीं चाहिए होगी। तो वही चीज करनी है, बस मोटिवेशन का रोल स्टार्टिंग में होता है। तो वो कैसे क्या होगा उसके बारे में बात करते हैं ना। तो सबसे पहले डिसिप्लिन क्रिएट करने का तरीका, अपना एक प्रॉपर रूटीन और टाइम टेबल बना लो और इसको फॉलो करनी करना चाहे कुछ भी हो जाए, ठीक है। अब भाई मोटिवेटेड कैसे हो स्टार्टिंग में, क्योंकि टाइम टेबल को स्टार्टिंग में फॉलो करने के लिए मोटिवेशन चाहिए हमें। स्टार्टिंग के लिए दो तीन चार हफ्ते टाइम टेबल को फॉलो करने के लिए मोटिवेशन चाहिए होगा, तो वो कहां से लाए? तो उसके कई तरीके मोटिवेशन लाने के, है ना, है ना। जैसे अपने फैमिली से बोल सकते हो, अपने टीचर से बोल सकते हो, वो ध्यान रखे, है ना, that you are answerable to someone, कि तुम रोज जाके बता रहे हो मम्मी को पापा को कि मैंने इतनी देर करा ये नहीं करा, वो हेल्प कर सकता है। बाकी सेल्फ मोटिवेशन बेस्ट होता है, है ना, ठीक है। तो सेल्फ मोटिवेशन के भी कई तरीके मैंने बता रखे हैं, इसमें से एक तरीका यह भी है टाइम टेबल बनाना। ये देखो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, make your own time table. पता है खुद के टाइम टेबल बनाने के कई रीजन है, उनमें से एक रीजन बहुत बड़ा यह है, जब तुम खुद का टाइम टेबल बैठ के बनाते हो ना, तो उसमें तुम्हें दो तीन घंटे लगते हैं, चार घंटे भी लग सकते हैं ना, जनरली दो तीन घंटे में बन जाता है वो। बेटा वो तुम्हारा समय बर्बाद नहीं हुआ। जब तुम खुद का टाइम टेबल बैठ के बना रहे हो ना, you are committing to your brain कि तुम इसको फॉलो करने वाले हो। तुम वो जो दो घंटे तीन घंटे जो तुम्हारे दिमाग में चल रहा है ना चल रहा है, तुम अपने दिमाग से कमिटमेंट कर रहे हो। जो तो जब तुम खुद से टाइम टेबल बनाते हो ना, बहुत ज्यादा हाई चांसेस हैं तुम उसको फॉलो कर पाओगे। इसलिए मैं बोलता हूं कभी भी किसी और के टाइम टेबल फॉलो नहीं करना चाहिए कि यूट्यूब पे जाके डाउनलोड कर लिया, टेलीग्राम से किसी और का टाइम टेबल डाउनलोड कर लिया कि भाई सुबह सात बजे उठना है, फिर दो घंटे फिजिक्स पढ़ना है, फिर खाना खाना है, फिर केमिस्ट्री पढ़ना है। अबे उसकी जिंदगी अलग, तेरी जिंदगी अलग, तेरे क्लास के टाइम अलग, उसके अलग, तेरे घर की लाइफ लाइफ स्टाइल अलग है, उसके घर की लाइफ स्टाइल अलग है, तेरे सोने का समय अलग, उसके सोने का समय अलग। तो कभी भी किसी और का टाइम टेबल फॉलो करना ही नहीं है, पूरा टाइम टेबल खुद से बनाना है। खुद से कैसे बनाना है वो सीखना है हमको। दूसरे का टाइम टेबल पहले तो फॉलो नहीं कर पाओगे और उसके लिए मोटिवेशन नहीं आएगा। खुद का टाइम टेबल बनाओगे तो वो तुम्हारे हिसाब से कस्टमाइज कस्टमाइज होगा, तुम्हारे हिसाब से होगा। और जब तुम बना रहे होगे वो तुम अपने दिमाग को कमिट कर रहे हो लिख लिख के कि भाई मुझे ऐसा करना है करना है, बहुत हाई चांसेस है तुम उसको फॉलो कर पाओगे। तो अगला पॉइंट यही था, never use time table provided by anyone else. मैंने बता दिया वो कभी इट नेवर वर्क्स। तुम्हें हमेशा खुद का टाइम टेबल बनाना है। और वही मैं सिखाने वाला हूं अगली स्टेप्स में कि तुम खुद का एक रियलिस्टिक टाइम टेबल कैसे बनाओ ताकि तुम एक Ideal Timetable तक पहुंच पाओ, विच इज एक Ideal Timetable बोले जेई या नीट एस्पायरेंट का, तो वो ये होता है हर रोज बारह से चौदह घंटे टोटल पढ़ाई, मतलब जिसमें सेल्फ स्टडी और तुम्हारी कोचिंग क्लासेस का टाइम वगैरह सब कुछ टोटल स्टडी मतलब इतनी करनी होती है, ठीक है। जहां पे तुम आराम से छह से सात घंटे सो भी रहे हो, ऐसा नहीं है कि तीन चार घंटे सो रहे हो, पांच घंटे सो रहे हो, वो लॉन्ग टर्म में काम नहीं करता भाई, वो तो उल्टी तुम्हारी तबीयत खराब कर देगा। छह से सात घंटे जब तुम सोते हो, बारह से चौदह घंटे तुम पढ़ाई करते हो, एक घंटे का तुम्हें रिलैक्सेशन टाइम भी मिलता है, वो जरूरी है।
भाई लॉन्ग टर्म में तुम बिना इसके नहीं कर सकते, ये फालतू बातें होती हैं भाई। ये भी चाहिए तुम्हें एक घंटे का रिलैक्सेशन टाइम, मतलब अपने फैमिली के साथ थोड़ा टाइम स्पेंड कर लिया भाई, पार्क में घूम लिया, वॉक कर लिया। अगर वैसे अच्छी आदतें लोगों में ज़्यादा होती नहीं है कि योगा मेडिटेशन वगैरह करें, पर जो करता है तो बहुत अच्छी बात है भाई। It it relaxes your mind, it calms it calms you down, है ना, और वो तुम्हें पूरे अगले तेईस घंटे के लिए तैयार कर देता है ना। तो ठीक है, जो भी वॉट एवर थिंग इज, जो भी चीज़ तुम्हें रिलैक्स करती है, कुछ छोटा सा कॉमेडी शो देख लिया है ना, आधे घंटे का कुछ देख लिया, ठीक है, चलता है ना, इतना तो चलता है ना, इतना इतना बनता है। फिर क्रिकेट खेल लिया, जो भी तुम करते हो, जो भी है ना, कोई पर बहुत बहुत ज्यादा हाई फिजिकल एक्सरसाइजेज वगैरह मत करना, पर एक घंटा कर सकते हो। अगर तुम ये सब फॉलो कर रहे हो तो ये अलाउड है ना, ये एक आइडियल रूटीन होता है, है ना, जो लॉन्ग टर्म तक तुम दो साल तक फॉलो कर सकते हो, एक साल तक फॉलो कर सकते हो, जिसमें तुम बर्नआउट फील नहीं करोगे कि यार अब मेरे से नहीं हो रहा, तुम्हें एक इरिटेशन नहीं होगा, तुम्हें गुस्सा नहीं आएगा यार अब मेरे से पढ़ाई नहीं होगी, मैं इतना नहीं कर पाऊंगा यार, है ना। तो एक, एक तुम्हें एक, एक रियलिस्टिक वे में चलना है। तो कहां कैसे पहुंचे अपन यहां तक, तो अपन यहां तक कैसे पहुंचे है ना, वो अपन को देखना पड़ेगा, ठीक है। तो देखो टाइम टेबल कैसे बनाए रियलिस्टिक और यहां तक हम कैसे पहुंच पाए। तो सबसे पहले तुम्हें यह ध्यान रखना है, टाइम टेबल बनाते समय सबसे बड़ी गलती जो करते हैं ना, क्योंकि जब टाइम टेबल बना रहे होते हैं ना तो तगड़ा कॉन्फिडेंस आ रहा होता है अंदर कि भाई मैं, मैं ना मैं खत्म कर दूंगा, मैं सब कुछ, सब कुछ मतलब मैं पढ़ने वाला हूँ बीस घंटे, अलग ही लेवल पे आ रहा होता है उस, उस वक्त पता नहीं अलग ही कॉन्फिडेंस आ रहा होता है। तो भाई ये गलती नहीं करनी। देखो यार दुनिया ना ऐसे नहीं चलती बिल्कुल एग्रेशन में आके, जोश में आके। तुम्हें रियलिस्टिक वे में बिल्कुल लॉन्ग, तुम्हें ऐसे काम करना है जो तुम लॉन्ग टर्म तक सस्टेनेबल हो, जिसको तुम लंबे समय तक कर पाओ यार। तो तुम्हें ये समझना, you don't have to be too aggressive while making your time table, है ना। तो ये नहीं करना स्टार्टिंग में बीस घंटे का बना लिया, ये कर लिया, वो कर लिया, ये सबसे बड़ी गलती होती है। नहीं, ज्यादा एग्रेसिवली टाइम टेबल नहीं बनाना। लेट से एक एवरेज बच्चा मान लेते भाई कि तुम भाई अभी मान लो दिन में पढ़ रहे हो आठ घंटे, मान लो टोटल तुम आठ घंटे पढ़ते हो। अब तुम्हें पता है आठ घंटे पढ़ के JEE NEET तो नहीं होने वाला है ना, अनलेस अनटिल तुम कोई न्यूटन आइंस्टाइन वगैरह हो तो बात अलग है भाई, बनना तो नहीं होना तुम्हारा, है ना। आठ घंटे पढ़ के तो तुम्हारा नहीं होना। तुम्हें भाई ट्वेल्व टू फोर्टीन आवर तो पहुंचना है, बारह से कम नहीं होना चाहिए, फोर्टीन से ज्यादा भी नहीं होना चाहिए, ये सही टाइम टेबल है, तुम्हें यहां तक पहुंचना है। मान लो तुम्हारा टारगेट है भाई अभी आठ घंटे पढ़ते हो, मुझे बारह घंटे का तक पहुंचना है ना, क्योंकि अगर तुम इतना नहीं पढ़ रहे हो ना तो तुम्हारे फिर बैकलॉग होने लगेंगे, डीपीपी छूटने लगेगी, बहुत सारे तुम्हारे बहुत सारी चीजें होने लगेंगी और फिर धीरे धीरे वो कॉन्फिडेंस डाउन कर देंगी, है ना। तो अपन को मान लो बारह घंटे के टारगेट पे पहुंचना है आठ घंटे से, तो अब ये नहीं करना कि अभी तुम आठ घंटे पढ़ रहे हो, तुमने टाइम टेबल सीधा बना लिया बारह घंटे का, वो फॉलो नहीं कर पाओगे, वो दो दिन तीन दिन फॉलो कर लोगे, उसका नहीं कर पाओगे। क्योंकि देखो तुम्हें ये समझना है, हैबिट्स डोंट चेंज ओवरनाइट, तुम्हें धीरे धीरे करना, तुम्हें अपने दिमाग को धीरे धीरे रिवायर करना है। It takes time, it is a gradual process. तो ये मत सोचो कि एक दिन में तुम सब कुछ अचीव कर लोगे, है ना। ये हैबिट्स चेंज करना आसान काम नहीं है भाई, बहुत रेजिस्टेंस आता है, बहुत रेजिस्टेंस आता है डिसिप्लिन क्रिएट करने में, तो तुम्हें वो समझना पड़ेगा ना। तो तुम अगर अभी आठ घंटे पढ़ रहे हो तो बारह घंटे का टाइम टेबल मत बनाओ, अभी ज्यादा एग्रेशन में मत आओ भाई, नौ घंटे का टाइम टेबल बना। आठ घंटे पढ़ रहा है ना अभी, तो एक हफ्ते का टाइम टेबल बना, उसमें नौ घंटे पढ़ने का टाइम टेबल बनाएगा टोटल। मान लो नौ घंटे में से तूने भाई छह घंटे क्ला, क्लास कर ली, पांच छह घंटे जो भी है क्लास करनी, बाकी के टाइम तूने अपनी सेल्फ स्टडी कर ली है ना। तो ये टाइम टेबल बनाओ, है ना।
और हर हफ्ते एक एक घंटा इंक्रीज करते जाओ। अब तुमने 9 घंटे का बनाया तो स्टार्टिंग के 3-4 दिन तो वही तुम आराम से फॉलो कर लोगे, पर उसके बाद फिर उसमें भी दिक्कत आएगी, पर तुम्हें फॉलो करना है। एक घंटा अपने आप को एक घंटा पुश करना कोई बड़ी बात नहीं है, वो कर सकते हो तुम आराम से, है ना। तो एक हफ्ते इसको फॉलो करो, जब तुम एक हफ्ते इसको सक्सेसफुली फॉलो कर लोगे तो फिर अगले हफ्ते का जो बनाओगे उसको तुम 10 घंटे का टाइम टेबल बनाओगे, है ना। अगर नहीं कर पाओगे तो फिर 9 घंटे पे ही रहोगे ना, पर तुम्हें खुद को पुश करना है, अगर पुश नहीं करोगे तो तुम याद रखना तुम नहीं पहुंच पाओगे ना। इसलिए स्टार्टिंग में मोटिवेशन स्टार्टिंग में इंपॉर्टेंट होता है, जब तक हमारा रूटीन और डिसिप्लिन क्रिएट ना हो जाए, मतलब वो ऑटो पायलट मोड पे ना चले जाए। तो तुम्हें ऐसे एक एक घंटे करके हर वीक एक एक घंटे बढ़ाओ, है ना। तो ऐसे एक महीने बाद तुम पहुंच जाओगे 12 घंटे पे ना। मैं एग्जाम्पल के लिए दे रहा हूँ, वो तुम्हें खुद के हिसाब से कस्टमाइज करना पड़ेगा। मैं पीछे की जो, जो भी जो जिस तरह से हमको बनाना है वो मैं बता रहा हूँ, मैकेनिज्म बता रहा हूँ तुम्हें, है ना। तो एक महीने में तुम 12 घंटे पे पहुंच जाओगे। फिर उसको तुमने एक दो, एक दो हफ्ते फॉलो कर लिए, फिर वो तुम्हारे रूटीन में धीरे धीरे तुम्हारा रूटीन बन चुका है। अब तुम्हें उसके लिए एक्स्ट्रा मोटिवेशन नहीं चाहिए, बस तुम्हें ये जाना है कि रिलैक्स नहीं होना, ठीक है। तुम्हें रिलैक्स नहीं हो जाना कि तुमने एक दिन छोड़ दिया, फिर 2 दिन छोड़ दिए, 3 दिन छोड़ दिए, फिर खत्म, पूरी मेहनत बर्बाद चलेगी। वो इसलिए हर, इसलिए बोलते हैं जो ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम होती है हर दिन की फाइट होती है। ये कोई ऐसी चीज नहीं होती कि लास्ट के 1 महीने, 2 महीने, 3 महीने में तुमने क्या करा उससे रैंक नहीं आती। पूरे 1 साल और 2 साल तुमने हर मिनट और हर घंटे जो फाइट करी है ना, वो, वो जाके तुम्हारे एग्जाम में रिफ्लेक्ट करता है, है ना। तो ये ध्यान रखो ना, तो बहुत ज्यादा एग्रेसिवली नहीं बनाना, ये सबसे बड़ी गलती होती है, ठीक है। तो अपन को धीरे धीरे अपन को अपने आवर्स इंक्रीज करने हैं, ठीक है। अब इसमें एक चीज का और ध्यान रखना है कि बहुत ज्यादा रिलैक्स भी नहीं बनाना है, है ना, कि मतलब तुमने इतना रिलैक्स टाइम टेबल बना दिया कि तुम्हारे पास कोई फ्री टाइम बच रहा है तुमने, है ना, ये भी अगली गलती, neither too relax nor too aggressive. एक तुम्हें देखना है कि तुम, तुम्हारा टाइम टेबल ऐसा होना चाहिए स्टार्टिंग में तुम खुद को हल्का सा पुश कर रहे हो, ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि खुद को पुश ही नहीं करना चाह रहा, बिल्कुल नॉर्मली चल रहा है, 8 घंटे पहले तो अभी भी वैसे ही चल रहा है। अगर तुम्हारा 9 घंटे बिल्कुल आराम से हो रहा है तो उसी समय 10 घंटे पे इंक्रीज कर सकते हो ना, उसी समय 10 घंटे पे इंक्रीज कर सकते हो। तो it should neither be too aggressive nor too relax, ये ध्यान रखना है। और धीरे धीरे ग्रेजुअल इंक्रीज करना ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगली चीज, अगली जो गलतियां करते हैं टाइम टेबल बनाने में, ऐसा कर लेते बच्चे कि भाई अभी तो अपन 15 दिन से भाई केमिस्ट्री पढ़ेंगे, फिर 1 महीने से फिजिक्स, उसके बाद से 2 महीने बायोलॉजी। भाई इससे घटिया स्ट्रेटजी नहीं हो सकती, नेवर फॉलो दैट। वो मैं देख रहा हूँ कई बच्चे खुद से भाई खुद से ही करे जा रहे हैं, वो खुद के तरीके बनाए जा रहे हैं, खुद से ऐसी चीजें फॉलो करते जा रहे हैं। तो तुम्हें ये नहीं करना है, तुम्हें ये नहीं करना है, ठीक है भाई। तीनों सब्जेक्ट साथ में पैरेलली चलने चाहिए, वो बहुत जरूरी होता है, है ना। जैसे कई बच्चों को देखा है वो इलेवेंथ में क्या करते हैं, 3-4 महीने, 5 6 7 महीने में से बायो बायो पढ़ते रहते हैं, खत्म कर लेते हैं, फिर आते हैं फिजिक्स में और फिर उनकी हवा निकल जाती है। भाई फिजिक्स आते ही हालत खराब, पसीने छूटने लगते हैं, है ना। तो भाई देखो ये नहीं करना, इसका रीजन बता रहा हूँ। देखो पहले तो एक सब्जेक्ट अकेला लंबे समय तक पढ़ना ना बोरिंग सा हो जाता है, इट इज वेरी मोनोटोनिक, है ना, तुम्हें बोरिंग फील होने लगता है। हो सकता है कोई एक सब्जेक्ट तुम्हें बहुत ज्यादा पसंद है जैसे बायो, तो तुमने ज्यादा देर पढ़ लिया, पर केमिस्ट्री उतना पसंद नहीं है। तो फिर जब तुम्हारा वक्त आएगा ना कि सिर्फ केमिस्ट्री पढ़ने का, तुम पढ़ ही नहीं पाओगे, तुम्हें बहुत गंदा लगेगा ना। तो बैलेंस करना होता है। जैसे मैं था भाई, तो मेरे को फिजिक्स पढ़ना बहुत अच्छा लगता था, तो मेरा मन करता था पूरे दिन भर फिजिक्स पढ़ते रहो, है ना, है ना। अब केमिस्ट्री पढ़ना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था, तो उसे बैलेंस आउट करना है कि भाई तुमने दो घंटे फिजिक्स पढ़ ली ना, मजा आया ना, अब तुम भाई दो घंटे केमिस्ट्री पढ़ो, खुद को पुश करो पढ़ने के लिए। फिर उसके बाद बोरिंग हो जाओगे ना, फिर एक घंटे फिर फिजिक्स कर लो, फिर दूसरा सब्जेक्ट उठा लो। वो तुम्हें देखना पड़ेगा तुम्हें क्या पसंद है क्या, तो मिक्स करके तुम्हें चलना पड़ेगा। ये बहुत कम होता है कि एक ही इंसान को तीनों सब्जेक्ट तीनों के तीनों बहुत ज्यादा पसंद है, ये बहुत कम होता है। जनरली तुम्हें एक सब्जेक्ट या दो सब्जेक्ट में बहुत ज्यादा इंटरेस्ट होगा, एक सब्जेक्ट पसंद नहीं होगा, सबके अपने अलग अलग होते हैं। तो तुम्हें वो साथ में बैलेंस करके चलना है, तुम्हें समझना है तीनों सब्जेक्ट तुम्हें साथ में लेके चलना है। इसलिए बहुत जरूरी होता है एक अच्छी कोचिंग या फिर एक अच्छा बैच ज्वाइन करें और राइट टीचर्स के गाइडेंस में पढ़ें, क्योंकि वो तुम्हें पुश करते हुए चलते हैं ना। कई लोगों को डिफिकल्ट लगता है कि सर तीन सब्जेक्ट एक साथ हो ही नहीं पा रहे, सर कैसे करेंगे sir, inorganic chemistry, organic chemistry, physical, biology, math, जो भी तुम पढ़ रहे हो यार, है ना, जो भी तुम्हारे टॉपिक चल रहे हैं। पर भाई वो जरूरी होता है। किसने कहा था कि कंफर्ट जोन में निकल जाता है एग्जाम? अगर वो टीचर्स के साथ, बैच के साथ चलना बहुत जरूरी है, क्योंकि वो तुम्हें पुश करते हुए चलते हैं, वरना तुम्हारा एग्जाम आ जाएगा, तुम्हारा आधा सिलेबस भी नहीं होगा, रिवीजन नहीं हो पाएगा, चीजें छूट जाएंगी। वो पुश जरूरी होता है, वो पुश मुश्किल लगता है, पर वो मुश्किल, वो जो मुश्किल लग रहा है ना, वो जरूरी है, वो तुम्हें, वो तुमसे कम समय में ज्यादा चीजें करा रहा है। यही हैबिट्स तो तुमको डेवलप करनी है यार। तो हमेशा बैच के साथ चलो, तीनों सब्जेक्ट साथ में लेके चलने हैं। हाँ, तुम ये कर सकते हो, ये कर सकते हो कि भाई आज तुम्हारे मान लो पांच घंटे सेल्फ स्टडी का टाइम था, तुमने आज भाई बायो में ज्यादा होमवर्क था, मान लो फिजिक्स में नहीं था, तो तुमने चार घंटे बायो पढ़ ली, एक घंटे केमिस्ट्री पढ़ ली, चलता है। फिर अगले दिन भाई फिजिक्स में ज्यादा होमवर्क आ गया, तो भाई तुमने अगले दिन भाई तीन घंटे फिजिक्स पढ़ ली, एक घंटे केमिस्ट्री, एक घंटे बायो। तो तुम हर रोज ऊपर नीचे चेंज कर सकते हो, दैट इज कंप्लीटली फाइन। पर हर रोज तीनों सब्जेक्ट पढ़ना जरूरी है, ये याद रखना, हर रोज तीनों सब्जेक्ट पढ़ना जरूरी है। इंडियन रिवीजन के दौरान भी यही ध्यान रखना। रिवीजन के दौरान भी कई लोग ये गलती करते हैं, भाई पंद्रह दिन से फिजिक्स उठा लेते हैं, फिर ये ये मत करा करो यार। मतलब मैं तो रिकमेंड नहीं करता, क्योंकि पहले तो जब तुम बहुत सारे सब्जेक्ट पढ़ते हो वो बोरिंग नहीं होता है ना, ठीक है। उसके साथ साथ तुम हर सब्जेक्ट के टच में रहते हो, ऐसा नहीं होता कि तुम एक महीने तक बायो के टच में ही नहीं हो, एक महीने तक फिजिक्स के टच में ही नहीं हो, है ना, तो ऐसा नहीं होता है ना। तो इसलिए तीनों सब्जेक्ट हमेशा पैरेलली लेके चलो, है ना, है ना। अगर आईआईटी वाले हो तो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ, नीट वाले तो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ, तीनों सब्जेक्ट पैरेलली साथ में लेके चलो, ठीक है। ये बता दी भाई, तीनों साथ में चलने चाहिए तुम्हारे, है ना। Every day different time can be given to different subject बताई दिया है ना, क्योंकि कब, हर रोज अलग अलग सब्जेक्ट में अलग अलग ज्यादा होमवर्क होता है। कभी ऐसा भी दिन होता है कि किसी भी सब्जेक्ट में होमवर्क नहीं मिला, तो भाई उस समय पुराना रिवाइज कर लो, समय को यूटिलाइज करो, क्योंकि एक ऐसा भी दिन आएगा जब तीनों सब्जेक्ट में ज्यादा होमवर्क होगा, उस दिन हालत खराब हो जाएगी, है ना। तो समय को यूटिलाइज करो, है ना। अगला भाई लीव, ये बहुत अगली नाइन्थ पॉइंट भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, लोग भूल जाते हैं। Leave reserve time for unexpected interference. देखो क्या होता है, जैसे कि तुम्हें क्या करना चाहिए, ये चीज मैंने पहले भी बताई है, टाइम टेबल 24 आवर का मत बनाओ, टाइम टेबल 23 आवर का बनाओ। एक घंटा रिजर्व के लिए हमेशा छोड़ के रखो, ये साइकोलॉजिकली बहुत हेल्प करता है, है ना। एक घंटा तुम्हें अपने टाइम टेबल में तुम्हें तेईस घंटा डिजाइन करके चलना है, एक घंटा तुम्हें छोड़ के रखना है। क्यों? क्योंकि क्या होता है, जो अनएक्सपेक्टेड चीज होती है, जो लाइफ में वेरिएबल्स है ना, तुम हर चीज प्रेडिक्ट नहीं कर सकते क्या होने वाला है। इन्फिनिट वेरिएबल्स है यार, कभी भी कुछ भी हो सकता है। भाई तुम्हारी तबीयत खराब हो गई बीच में, एक घंटे कुछ काम आ गया, मम्मी ने कुछ काम से भेज दिया, पापा ने कुछ भेज दिया, कोई दोस्त आ गया, कोई रिलेटिव आ गया, कोई ऐसी चीज आ गई कि भाई तुम्हारे दिन का एक घंटा बर्बाद हो गया या फिर दो घंटे बर्बाद हो गए।
तो इसे रिजर्व टाइम में तुम यूटिलाइज कर सकते हो। क्योंकि क्या होगा, अगर तुमने रिजर्व टाइम नहीं छोड़ा और किसी भी कारण मान लो कुछ भी हो गया भाई, तुम्हारे आज दिन के भाई दो घंटे बर्बाद हो गए मान लो, तो वो क्या होता है, वो बहुत मोटिवेशन फिर डाउन करता है, यार आज का दो घंटा बर्बाद हो गया, मेरे पास कवर करने के लिए है ही नहीं उसको, है ना। तो फिर वो लगता है, फिर वो इरिटेशन भी होता है, फिर अनोइंग भी लगता है और फिर कॉन्फिडेंस डाउन हो जाता है, यार अब यार टाइम टेबल तो फॉलो हो नहीं रहा। पर अगर तुमने ऐसा रिजर्व टाइम छोड़ रखा है मान लो, है ना, तो उस रिजर्व टाइम में से आज एक घंटा निकाल लिया, कल एक घंटा निकाल लिया, है ना, तो फिर तुम्हें सही फील होगा, तो इससे थोड़ा पुश भी मिलता है। तो टाइम टेबल 24 आवर का नहीं 23 आवर का बनाओ और हमेशा एक घंटा दिन में रिलैक्स छोड़ के रखो। इन केस किसी कारण से हमारी पढ़ाई का अगर एक घंटा बर्बाद हो गया तो हम उसमें से निकालेंगे, किसी दिन दो, दो, दो घंटे बर्बाद हो गए तो आज एक निकाल लेंगे, कल एक निकालेंगे, ठीक है। और अगर नहीं बर्बाद हुआ तो अब तुम्हारी मर्जी है, तुम उसमें क्या करना चाहते हो उस एक घंटे में। तुम्हारा अगर पूरा होमवर्क कंप्लीट है मजे मारो, नहीं है तो थोड़ा पढ़ लो, तुम देखो डिपेंडिंग ऑन योर, मतलब देखो कैसा ना। अगली चीज भाई रिवॉर्ड्स को यूज करो, है ना, है ना। जो देखो क्या होता है, जो अपना अपने में दिमाग में एक रिवॉर्ड सर्किटरी होती है ना, बहुत सारी चीजें करके हमें अच्छा लगता है ना, हमारे दिमाग को मजा आता है। जैसे शुगरी फूड खाने में मजा आता है ना, मिठाइयाँ खाने में बड़ा मजा आता है ना, वीडियो गेम खेलने में मजा आता है, कॉमेडी टीवी शोज देखने में मजा आता है ना, है ना। तो ऐसी बहुत सारी एक्टिविटीज होती है जो करना अच्छा लगता है दिमाग को ना, मजा आता है। तो क्या करो, इनको पॉजिटिव वे में कैसे यूज करना है ना, ऐसे मत करो कि दिन कभी भी बैठ के खाए जा रहे हैं, दबाए जा रहे हैं, गुलाब जामुन खाए जा रहे हैं, वीडियो गेम खेले जा रहे हैं, है ना, है ना। दिन भर पता चले बिग बैंग थ्योरी का एपिसोड लगा, एक दिन में दस एपिसोड खत्म कर दिए, तो डोंट डू दैट, है ना। ये तो फिर मतलब तुम खत्म, फिर तो तुम खत्म, फिर तुम जीवन में कुछ नहीं कर पाओगे, तुम आउट ऑफ कंट्रोल चले गए ना। ये तो डिसिप्लिन के अगेंस्ट हो गया। इसको रिवॉर्ड सिस्टम को एज ए मोटिवेशन यूज करो कि जैसे भाई तुम्हारा टाइम टेबल है भाई कि आज अब मैं मान लो इस वीक का टाइम टेबल है, दिन में दस घंटे पढ़ना है, अब तुम्हें जो भी अच्छा लगता है, अगर तुम्हारा रोज का भाई टारगेट लेके चलो, अगर आज का मेरा दस घंटे का टारगेट पूरा हो गया, अब हो सकता है इसमें होमवर्क पूरा हो ना हो, इट डजंट मैटर, तुम्हें पर दस घंटे का जो है वो पूरा अपना टारगेट करना है ना, तो खुद को रिवॉर्ड करो, है ना। जो भी तुमने बना लिया कि भाई अगर दस घंटे पढ़ लूंगा तो फिर एक आइसक्रीम खाऊंगा, तो खाओ आइसक्रीम, है ना। फिर दस घंटे जब हो जाए तो फिर उसका एक आइसक्रीम खाओ, पर अगर नहीं हो तो मत खाओ, पर नहीं हो तो मत खाओ भाई, ये भी ध्यान रखना है ना, ये भी ध्यान रखना। मतलब खुद को अगर तुमने नहीं करा तुम्हारा टाइम टेबल, तो इतना सेल्फ कंट्रोल होना चाहिए कि तुम नहीं खाओगे, फिर अगले दिन जब तुम्हारा दस घंटे कवर हो जाएंगे तब तुम आइसक्रीम खाओगे। या फिर मान लो तुम्हें आधे घंटे का बीस मिनट का बिग बैंग थ्योरी का एपिसोड देखना अच्छा लगता है, कुछ कॉमेडी टीवी शो देखना है ट्वेंटी मिनट थर्टी मिनट, तो सोच लो कि यार जब मेरा आज का दस घंटे का टारगेट या ग्यारह घंटे का जो भी टारगेट है जब वो खत्म हो जाएगा तो भाई सोने से पहले मैं उसको देखूंगा और फिर सोऊंगा। पर वहां पे सेल्फ कंट्रोल बहुत जरूरी है। ये वो आधे घंटे का जो टीवी शो का एपिसोड है ना, वो दो घंटे या तीन घंटे में कन्वर्ट नहीं होना चाहिए कि रात भर जाग के देख रहे हो ना। इसलिए बोलते हैं डिसिप्लिन और सेल्फ कंट्रोल बहुत इंपॉर्टेंट है। तो रिवॉर्ड जो सिस्टम है उसको पॉजिटिव वे में यूज करो कि अगर मैं अपना टारगेट अचीव कर लूंगा तो मैं ऐसा करूंगा। जैसे भाई एग्जाम में मॉक टेस्ट में अगर इतने नंबर आएंगे तो मैं ये करूंगा, है ना। मान लो तुम्हें कोई मूवी देखनी है भाई, मान लो एवेंजर्स की भाई कोई नई मूवी आ गई बढ़िया मस्त, है ना, तीन घंटे की मूवी है, अब भाई तीन घंटे निकालना आसान नहीं होता, तो भाई सोच लो जिस दिन मॉक टेस्ट में मेरे छह सौ के ऊपर आ गए उस दिन मैं जाके देखूंगा तीन घंटे मूवी, हो गया। तो भाई मोटिवेशन की तरह बिहेव करेगा ना, पर यहाँ पे सेल्फ कंट्रोल लाना पड़ेगा ना, वो आउट ऑफ कंट्रोल नहीं होना चाहिए, वो सेल्फ कंट्रोल रखना है कि जब तक वो नहीं होगा तब तक नहीं करेंगे, बहुत जरूरी है ना, ठीक है।
तो भाई ये तुम करोगे और ग्रेजुअली तुम्हारा टारगेट होना चाहिए यहाँ तक पहुंचना, क्योंकि तुम्हें एक अच्छी रैंक लानी है तो तुम्हें यहाँ तक पहुंचना पड़ेगा 12 से 14 घंटे, है ना, है ना। 14 आवर्स पे भी लोग पुश करते हैं, ये कोई अनरियलिस्टिक नहीं है, पर ठीक है 12 टू 14 आवर्स, अगर तुम्हारा 12 घंटे में पूरा होमवर्क वगैरह हो रहा है तो 12 घंटे भी बहुत है, नहीं तो फिर पुश करके 14, धीरे धीरे पुश करके लेके जाओ, ठीक है। 6 से 7 घंटे याद रखना, किसी भी हाल में 6 घंटे से कम नहीं सोना, चाहे कुछ भी हो जाए। कई लोग बोल देते हैं कि समय निकालने के लिए सोना कम कर दो, नहीं, तुम्हारी इफिशियंसी डाउन हो जाएगी। उस केस में क्या होगा, तुम कहने के लिए तो 14 आवर्स पढ़ रहे होगे, पर वो बस वो कहने के 14 आवर्स होंगे, तुम्हारी इफिशियंसी डाउन होगी, है ना। याद रखना यहाँ पे हमने नंबर ऑफ आवर्स की बात करी, पर उसके अलावा भी एक बड़ा फैक्टर है, उन आवर्स को तुम कैसे यूटिलाइज करते हो, विच इज कॉल्ड इफिशियंसी। तो इफिशियंसी भी बहुत मैटर करती है, not just number of hours, क्योंकि कुछ लोग 5 घंटे में बहुत ज्यादा कर लेते हैं, कुछ लोग 10 घंटे में भी उतना नहीं कर पाते। तो इफिशियंसी इज अनदर मैटर, है ना। तो खैर इफिशियंसी में मैं ऑलरेडी कई वीडियो बना चुका हूँ, एक वीडियो मिल जाएगा apparent clock versus real clock, है ना, how to study more in less time करके मिल जाएगा। मैं उस वीडियो की लिंक डाल दूंगा, मतलब डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो की लिंक डाल दूंगा, तो इफिशियंसी के लिए वो जाके देख लेना, ठीक है। तो भाई इन सारी चीजों का ध्यान रखना है, ठीक है, ठीक है। और कोई भाई क्वेरी वगैरह हो तो लिख देना, है ना, ठीक है भाई, है ना। इसी के साथ हमारा ये वीडियो समाप्त होता है। इसको फॉलो करके खुद का टाइम टेबल बनाओ ना। अब मैं ये नहीं बताऊंगा ना तुम लोगों को लग रहा हो सर कितने बजे उठे कितने बजे सोए, भाई ये मैटर नहीं करता। तुम्हारी रात में अच्छी पढ़ाई होती है तुम रात में पढ़ो, तुम्हारी दिन में अच्छी पढ़ाई होती है तुम दिन में पढ़ो, कब सो रहे हो कब उठ रहे हो वो मैटर नहीं करता, तुम्हें बस एक रूटीन बना के उसको फॉलो करना है, ये ध्यान रखना है ना। पर जब एग्जाम आने वाला होगा फाइनल एग्जाम, तब तुम्हें याद रखना है कि एग्जाम टाइम पे तुम्हें नहीं सोना है, एग्जाम टाइम से 2 घंटे और 2 घंटे बाद तक तुम्हें नहीं सोना है, तुम्हें अपनी बायोलॉजिकल क्लॉक को सेट करना है। खैर ये वाली चीजें मैं जो एग्जाम वाले वीडियोज होंगे ना उनमें बना दूंगा, वो बता दूंगा, ठीक है। बाकी जो लोग प्रॉपरली unacademy पे आके मुझसे पढ़ना चाहते हैं वो फिजिक्स लाइव कोड यूज करके ज्वाइन कर सकते हैं, और telegram पे जरूर मुझे फॉलो कर लेना, है ना, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, ठीक है। चलो भाई bye bye guys, see you, bye bye. भाई अच्छा लगा तो लाइक कर देना, और तुम्हें लगता है इस वीडियो से तुम्हारे किसी दोस्त वगैरह की हेल्प होगी तो उनके साथ शेयर कर देना।